आज हम पढ़ेंगे आपकी संस्कृत का पार्ट पांच इस पार्ट में जो है इस्त्री शिक्षा के विशय में बताया गया है कि किस परकार से इस्त्री ने लड़कियों ने और तों ने शिक्षा ग्रहन की पहले हमारे समाज में ऐसा नहीं होता था लड़कियों को शिक्षा नहीं दी जाती थी संस्कृत की सिक्षा या कोई भी उनको पढ़ने लिखने के आजादी नहीं थी लेकिन यहां पे जिसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं उन्होंने जो है संस्कृत की सिक्षा ग्रहन की और समाज को एक रूडिवादी विचारधारा से दूर किया जो समा आज को बताया कि इस्तरी भी जो है परलिक सकती है और कुछ कारिय कर सकती है पंडिता रमावाई उनका नाम है पंडित रमावाई इस्तरी शिक्षा के शेत्र में अगरणी पंडिता रमावाई ने सन 1858 इस्वी में जनम लिया तस्य पिता अनन्त शास्त्री डोंगरे माता चे लक्ष्मी भाई आसता उनके पिता अनन्त शास्त्री डोंगरे तथा माता लक्ष्मी भाई थी तस्मिन काले इस्तरी शिक्षा आया स्तिती चिंतनिया आसीत उस समय इस्तरी शिक्षा की दशा चिंतनिया थी इस्तुरियों के लिए संस्कृत शिक्षा प्राय परचलेत नहीं थी किन्तु डोंग्रे रूडी बधाम धारणाम परित्यज्य स्वय पतनी संस्कृतम मध्या पयत प्रंतु डोंगरे ने रोडियों में जकडी धारणा का त्याक कर अपनी पत्नी को संस्कृत पढ़ाई इतधर्दम समाजस्य प्रतारणाम अपी ऐस है इसके लिए उन्होंने समाज की पतारणा भी सही यानि कि जो रमाबाई के पिता थे उन्होंने जो है इस समाज की बुराई को परे रख कर अपनी पत्नी को संस्कृत की सिक्षा दी जिसके लिए उन्हे जो है समाज की पढ़ारणा भी सहन करनी पड़ी अनंतरम रमा अपी स्वे मातु संस्कृत शिक्षाम प्राप्ट वती उसके पश्षात रमा ने अपनी माता से संस्कृत शिक्षा को प्राप्त किया काल करमेणीं रमायां पिता विपनम से जात समय बीतने के साथ रमा के पिता निर्धन हो गए तस्या पीतरो जेस्टा भगनी चे दुर्भक्ष पीडिता उनके माता पिता और बड़ी बहन दुर्भिक्ष अकाल यानिकी अकाल से पिडित होकर मृत्यू को प्राप्त हो गए तदंतरम रमा स्वे जेस्ट भगनी चे पदभ्याम समग्रम भारतम ए भ्रमत तद पश्यात रमा ने अपने बड़े भाई के साथ समपून भारत का पैदल भ्रमन किया भ्रमन करमे सा कोलकताम प्राप्ता भ्रमन करमे सा कोलकताम प्राप्ता भ्रमन करते करते वो कलकता पहुँच गई संस्क्रित व्यदुशेंट सात्र पंडिता सरस्वती चेत उपाध्याम विभूसित और संस्क्रित में वह पंडित सरस्वती और उपाधियों से विभूसित वि प्रहमन क्रम में संस्कृत की पंडित और सरस्वती आधी पाधियों से उन्हें विभूशित किया गया तत्रैव सा ब्रह्म समाजेन प्रभाविता वेध्या अध्यन एकरोत और तब उसके पश्चात जो हैं ब्रह्म समाज से प्रभावित होकर वेधों का अध्यन करने लगी उन्होंने वेधों का अध्यन किया पश्चात सा इस्त्रा नाम कृते वेधा अधी नाम शास्त्रा नाम शिक्षाए अंदोलनम प्राप्दवन तत्पश्चात उन्होंने इस्त्रियों के लिए वेधों और शास्त्रों आधिकी शिक्षा के लिए अंदोलन आरंभ किया यनि उन्होंने जो है अपनी मा से संस्कृत की शिक्षा ग्रहन की लेकिन एक समय साया अकाल उनके वहां बहुत अकाल पड़ गया और उस अकाल के कारण उनके माता पिता और बड़ी बहन का निधन हो गया उनके मरने के पश्चात जो है वो लो रमाबाई और उनका बड़े भाई पूरे भारत भ्रहमन पर निकल गए और वो संस्कृत का परचार परसार करती रहती थी संस्कृत की शिक्षा देती थी कोलकत्ता भी वो गए और उन्हें वहां पंडित पंडिता और सरस्वती नामक उपादियों से विबूशित किया गया उसके पश्चात वो ब्रहम समाज से बहुत ही ज्यादा प्रभावित हुई ब्रहम समाज के संपर्क में आई और उसे ब्रहम समाज में बहुत प्रभावित हुई ब्रहम समाज जो है उस समय बहुत ही विख्यात था और उन्होंने जो है वहां पर वेदों की शिक्षा ब्रहम समाज में उन्होंने वेदों की ग्रहन की वेदों की शिक्षा का अध्यन किया और उसके बाद जो है उन्होंने अंदोलन करे इस्त्रियों के लिए शिक्षा के लिए कि उन्हें जो है वेदों और शास्त्रों का भी ज्यान होना चाहिए और वो चाहती थी कि इस्त्रियां जो है इसमें आगे बढ़ें इसके उन्होंने बहुत सारे अंदोलन कियें। सदेक वर्षात अनंतरम तस्यापती दिवंगत उसके पशात डेड़ वर्ष के पशात उनके पती की मृत्यु हो गई। अपिस लोटाइं। उसक्षा के लिए इंग्लेंड देश कहीं तत्र इसाई धर्म से इस्त्री विशय के उत्तम विचारे प्रभाविता जाता। और वहां जो है वो इस्त्री के विशय में इसाई धर्म के उत्तम विचारों से प्रभावी तुई यानिकि इसाई धर्म से वो प्रभावी तुई क्योंकि उसमें जो है इस्त्रियों के लिए सिक्षा में कोई मनाई नहीं थी और उनके इस्त्रियों के प्रति उत्तम विच एंगिलेंड देशात रमाभाई अमरीका देशम ए गच्छत इंगिलेंड देश के बाद रमाभाई जो है अमेरिका देश में एकत्रित किया यानि कि 1880 में विपिन बिहारी दास के साथ उन्होंने विवा किया और उसके कुछ समय के पश्चात उनके पती का निधन हो गया जब उनके पती की मृत्ति हो गई तो वो अपने घर अपने शेहर वापिस लॉट आई महारास्ट में और उन्ग्लेंड में जो है वोच शिक्षा के लिए गई वहाँ पर उन्होंने जो है इसाई धन से वो बहुत प्रभावित हुई उसके बाद वह अमेरिका गई और विद्वा इस्त्रियों के लिए जो है उन्होंने वहाँ पर धन एकतित करना शुरू कर दिया उनकी सहायता क भारतम प्रत्यागत्ते मुंबई नग्रे सा शारदा सदनम ए स्धाप्यत भारत लोडकर मुंबई शहर में उन्होंने शारदा सदन की स्थापना खी अस्मिन आश्रम में निसा इस्त्रियम निवसती समय उस आश्रम में लाचार इस्त्रियां रहती थी तत्र इस्त्री मुद्रणम टंकणम कास्ट कलादिनांच परिशिक्षणम अपी लभनते समय वहां इस्त्रियां छपाई टाइप तथा लकडी की कलाकारियादी का भी प्राप्त करती थी परमिदम सदनम पूने नगरे स्थानांतिरतं जातं परन्तु ये सदन पूने नगर में स्थानांतिरत हो गया तत पूने नगर से समीपे केड़ गाउं स्थाने मुक्ती मिशन नामक सस्थानां तथा स्थाप्यती परन्तु ये सदन पूरे नगर में स्थनांत्रिर हो गया यहां आप भी बे सहारा इस्तरियां सम्मान पुर्वक जीवन व्यतीत करती हैं भारत परत्यागत्य मुंबई नगरे सा शार्दा सदनम एस्थाप्यत भारत को लोट कर मुंबई शहर में उन्होंने शार्दा सदन की स्थापना की अस्मिन आश्रम में निसाय इस्तरिस निवसंतिस में उनके इस आश्रम में निसाय इस्तरियां लाचार इस्तरियां रहती थी तत्रिस्त्रिया मुद्रन टंकनम कास्ट कलादी नांचम परशिक्षणम अपी लभनते समय इन इस्त्रियों को यहां पर छपाई रंगाई और टाइप की और लकडियों के कलाकारी की सिक्षा दी जाती थी परमिदम सद्नम पूरे नगरे स्थान आंतिरम जातम परन्तु यह सदन जो है पूरे नगर में स्थान आंतिरित हो गया तत्त पूरे नगर से समीपे पूरे नगर के समीप केड़ गाउं स्थाने मुक्ती मिशन नामक संस्थानम तस्तया स्थापितम तब उन्होंने केड़ ग जीवन या पियंती यहां बेसारा इस्तरियां सम्मान पूर्वक जीवन व्यतीत करती थी 1922 तमेक स्टापदे रमाबाई महोद्या निदनम एबवत्षन 1922 इसी में रमाबाई महोद्या की मृत्यू हो गई सा देश विदेश आनाम अनेक आशु भाषाशु निपून आसीत वह देश विदेश की अनेक भाषाओं में निपून थी समा सेवाया अतरिक्तम लेखन शेत्रे अपी तस्या महत्व पूनम अवदानम अस्ती समा सेवा के अत्रेक्त लेखन कारिय में भी लेखन शेत्र में भी उनका स्थान महत्व पूर्ण है इस्त्री धरम नीती हाई कास्ट हिंदू विमन इती तस्या प्रसिद्धम रचना द्वयम वर्तती उनकी जो है इस्तरी धरम नीती हाई कास्ट हिंदू विमन में उनकी दो प्रमुख रचनाए है आपने देखा कि पandita रमा भाई एक इस्तरी होते वे भी उन्होंने जो है बहुत सारे कारिये किये उन्होंने जो है इस्त्री शिक्षा को भी बड़ावा दिया और उन्होंने इस्त्रियों की सहायता के लिए बहुत सारे स्थानों की स्थापना की